साथियों नमस्कार, बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग ntpc और group d के लिए मॉडल सेट संख्या छः देखने वाले हैं। इसमें टोटल चालीस क्वेश्चन है। अगर आपको इनमें से किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लगा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण का उल्लेख किया गया है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 50 में जो है ये न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण का उल्लेख किया गया है, ठीक है। इसके अलावा अनुच्छेद 40 में ये पंचायती राज के गठन का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 45 में चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा जो है उपलब्ध कराने का प्रावधान किया गया है। और अनुच्छेद चौवन में ये राष्ट्रपति के निर्वाचन का प्रावधान किया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है, संसद का दो या अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय स्थापित करने का अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ इकतीस में जो है ये संसद का दो या अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय स्थापित करने का अधिकार वर्णित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, वस्तु एवं सेवा कर यानी जीएसटी में निम्नलिखित में से कौन सा कर शामिल नहीं किया गया है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। जीएसटी में सीमा शुल्क जो है ये शामिल नहीं किया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार है, एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। एक वर्ष में कम से कम दो बार जो है ये संसद की बैठक होना आवश्यक है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, राज्यसभा गठन निम्नलिखित में से कब हुआ था? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को जो है ये राज्यसभा गठन हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत में पहली बार महिलाओं को मताधिकार देने का अधिकार कब प्रदान किया गया था? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। उन्नीस सौ उन्नीस में जो है ये भारत में पहली बार महिलाओं को मताधिकार देने का अधिकार प्रदान किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना का प्रारूप किसने तैयार किया था? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। पीसी महालनोबिस ने ये दूसरी पंचवर्षीय योजना का प्रारूप तैयार किया था, ठीक है। इसके अलावा बी एन गाडगिल ने ये चौथी पंचवर्षीय योजना का प्रारूप तैयार किया था। और जो पहली पंचवर्षीय योजना थी ये हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ है, विश्व में उत्पादित होने वाले कुल कोयला में एंथ्रासाइट कोयले का योगदान कितना प्रतिशत होता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, पाँच प्रतिशत होता है। ठीक है, विश्व में उत्पादित होने वाले कुल कोयला में एंथ्रासाइट कोयले का योगदान कितना प्रतिशत होता है? तो ये पाँच प्रतिशत होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, बादलों की दिशा और गति को मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, नेफोस्कोप बोला जाता है। ठीक है, बादलों की दिशा और गति को मापने वाले यंत्र को क्या बोला जाता है? तो ये नेफोस्कोप बोला जाता है। ठीक है, हाइग्रोमीटर के द्वारा क्या मापा जाता है? तो हाइग्रोमीटर के द्वारा ये वायुमंडल की आर्द्रता मापा जाता है। रेन गेज के द्वारा ये वर्षा की मात्रा मापा जाता है और एनीमोमीटर के द्वारा ये वायु की दिशा एवं गति का मापन किया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस है, प्राकृतिक वनस्पति का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, पतझड़ वन जो है ये प्राकृतिक वनस्पति का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, गेहूं की कृषि का आदर्श तापमान निम्नलिखित में से कितना होता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, पंद्रह से बीस डिग्री सेल्सियस जो है ये गेहूं की कृषि का आदर्श तापमान होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह है, कोलेरू झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, कोलेरू झील ये आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। ठीक है, इसके अलावा बेम्बनाद झील किस राज्य में स्थित है? तो देखिए बेम्बनाद जो झील है ये केरल में स्थित है। पुलिकट झील किस राज्य में है? तो पुलिकट झील जो है ये तमिलनाडु में है। और चिल्का झील ये कहाँ पर है? तो ये उड़ीसा में है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह है, विश्व में उत्पादित कुल कोयला का कितना प्रतिशत हिस्सा बिटुमिनस कोयला का होता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, अस्सी प्रतिशत जो हिस्सा होता है ये विश्व में उत्पादित कुल कोयला का ये बिटुमिनस कोयला का होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, मृत्युपरांत मानव शरीर की जांच एवं पोस्टमार्टम को क्या कहा जाता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑटोप्सी कहा जाता है। ठीक है, इसके अलावा किडनी रोग का इलाज है ये क्या बोला जाता है? तो ये डायलिसिस बोला जाता है। और जीवित व्यक्ति की मांस की जांच ये बायोप्सी बोला जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, सिंधु नदी की एक सिंधु नदी की एक सहायक नदी जो हिमाचल प्रदेश से होकर बहती है निम्नलिखित में से कौन सी है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सतलज नदी जो है ये हिमाचल प्रदेश से होकर बहती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी अध्यक्ष के रूप में कब निर्वाचित हुए थे? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अठारह सौ सतासी में निर्वाचित हुए थे। ठीक है, कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी अध्यक्ष के रूप में कब निर्वाचित हुए थे? तो ये अठारह सौ सतासी में निर्वाचित हुए थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, गेहूं में रस्ट नामक बीमारी किसके द्वारा होती है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, कवक के द्वारा होती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन है, भारत के प्रधानमंत्री सबसे अधिक आयु में बनने वाले व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन थे? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, मोरारजी देसाई जो थे ये भारत के प्रधानमंत्री सबसे अधिक आयु में बनने वाले व्यक्ति थे। ठीक है, इसके अलावा सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री बनने वाले कौन थे? तो ये राजीव गांधी थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मानव के दुर्व्यापार और बाल श्रम को रोकने का प्रयास भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेईस में मानव के दुर्व्यापार और बाल श्रम को रोकने के लिए इसका प्रावधान किया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति जिनकी मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हुई थी। तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, कृष्णकांत की जो मृत्यु हुई थी ये उनके कार्यकाल के दौरान हुई थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, कोयला निम्नलिखित में से किस प्रकार के चट्टानों में पाया जाता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, कोयला जो है ये अवसादित चट्टानों में पाया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, विश्व में कोयला का सर्वाधिक संचित भंडार निम्नलिखित में से किस देश में है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, संयुक्त राज्य अमेरिका में है। ठीक है, विश्व में कोयला का सर्वाधिक संचित भंडार किस देश में है? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका में है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, विश्व में कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक देश निम्नलिखित में से कौन सा है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, चाइना जो है ये विश्व में कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत संविधान का संशोधन किया जाता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत जो है ये संविधान का संशोधन किया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, निम्नलिखित नदियों में से किसको दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, गोदावरी नदी को जो है ये दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, सिटी ग्रुप की प्रथम महिला सीईओ निम्नलिखित में से कौन बनी है? तो देखिए अभी हाल ही में सिटी ग्रुप की प्रथम महिला सीईओ जो है ये जेन फ्रेजर बनी है, ठीक है। सिटी ग्रुप की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए सिटी ग्रुप की स्थापना 8 अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे को हुई थी। सिटी ग्रुप का मुख्यालय न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, मानव शरीर में हार्मोन एक स्थान से दूसरे स्थान पर किसके द्वारा पहुंचते हैं? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, लाल रक्त कोशिकाओं के द्वारा जो है मानव शरीर में हार्मोन एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, किडनी के रोगी की डायलिसिस की प्रक्रिया किस विधि द्वारा घटित होती है? तो ये विसरण विधि के द्वारा जो है घटित होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, खाद्य पदार्थ के संरक्षण के लिए सबसे अधिक उपयोग में लाया जाने वाला पदार्थ निम्नलिखित में से कौन सा है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, बेंजोइक एसिड जो है ये खाद्य पदार्थ के संरक्षण के लिए सबसे अधिक उपयोग में लाया जाने वाला पदार्थ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीस है, दादा भाई नौरोजी कितनी बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, दादा भाई नौरोजी ये तीन बार जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, विश्व में लिग्नाइट कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक देश निम्नलिखित में से कौन सा है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, जर्मनी जो है ये विश्व में लिग्नाइट कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, विश्व कप क्रिकेट 2023 निम्नलिखित में से किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, भारत में आयोजित किया जाएगा, ठीक है। विश्व कप क्रिकेट 2023 किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो ये भारत में आयोजित किया जाएगा, ठीक है। Question number twenty sorry thirty three है, किसान घाट निम्नलिखित में से किसका समाधि स्थल है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, चौधरी चरण सिंह की जो समाधि स्थल है वो है किसान घाट, ठीक है। राजीव गांधी की समाधि स्थल कहाँ पर है? तो राजीव गांधी की जो समाधि स्थल है ये वीरभूमि में है, ठीक है। महात्मा गांधी की समाधि स्थल है ये राजघाट में है और लाल बहादुर शास्त्री की जो समाधि स्थल है ये है विजय घाट में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, निम्नलिखित में से किसका असली नाम अबू रेहान था? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अलबरूनी का जो असली नाम था ये अबू रेहान था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, डीजल लोकोमोटिव कारखाना निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, वाराणसी में स्थित है, ठीक है। डीजल लोकोमोटिव कारखाना कहाँ पर स्थित है? तो ये वाराणसी में स्थित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, कांच पर लिखने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, कांच पर लिखने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो ये हाइड्रोफ्लो हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, जापान के राष्ट्रीय विधानमंडल को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो ये डाइट के नाम से जाना जाता है। ठीक है, यूएसए के विधानमंडल को किस नाम से जाना जाता है? तो यूएसए के विधानमंडल को ये कांग्रेस के नाम से जाना जाता है। ईरान के विधानमंडल को किस नाम से जाना जाता है? तो ईरान के विधानमंडल को मजलिस के नाम से जाना जाता है। और ब्रिटेन के विधानमंडल को ये पार्लियामेंट के नाम से जाना जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, वातावरण में सबसे ज़्यादा ओजोन का संकेंद्रण निम्नलिखित में से कहाँ पर होता है? तो ये समताप मंडल में होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, गोताखोर सांस लेने के लिए किन गैसों के मिश्रण का प्रयोग करते हैं? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑक्सीजन और हीलियम गैस के मिश्रण का प्रयोग करते हैं। ठीक है, गोताखोर सांस लेने के लिए ऑक्सीजन और हीलियम गैस के मिश्रण का प्रयोग करते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, मूत्र एवं घास के पत्तों में किस प्रकार का अम्ल पाया जाता है? तो देखिए यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिया गया है। तो दोस्तों आप इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पास वाले घंटे का निशान है इसे भी ऑन कर दें। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.